जय हिंद स्टूडेंट। देखिए, Jharkhand SSC एक्साइज के अंदर एक Vacancy आई हुई है, तो इस वीडियो में हम देखते हैं कि कौन-कौन से लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं और क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होने वाली है। तो देखिए, यहाँ पर SSC का मतलब है कि Jharkhand Staff Selection Commission, ठीक है, JSSC. यहाँ पर अगर हम थोड़ा सा नीचे आते हैं तो आप इसके बारे में देखेंगे, यहाँ पर जो फ़ी होने वाली है वो हंड्रेड रुपये होने वाली है। अगर आप जनरल, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं तो हंड्रेड रुपये, बाकी अगर आप एससी या कि फिर एसटी से हैं तो आपको सिर्फ पचास रुपये देना पड़ेगा इस फॉर्म को भरने के लिए, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं एप्लीकेशन की, तो पच्चीस दो दो हज़ार बाईस से एप्लीकेशन की एप्लीकेशन की शुरुआत हुई है और छब्बीस तीन दो हज़ार बाईस तक इसका अप्लाई करने का यहाँ पर लास्ट डेट है। उसके बाद अगर बात करेंगे यहाँ पर एग्ज़ाम का, तो एग्ज़ाम का डेट अभी मेंशन नहीं किया गया है। एज की बात करेंगे डियर स्टूडेंट, तो यहाँ पर 18 से लेकर के 25 साल के बीच में अगर आपकी एज है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो है Vacancy का डिटेल है, मतलब Vacancy कितना, Vacancy कितना पोस्ट है, तो आप देख सकते हैं कि पाँच सौ तिरासी पद हैं, आप इनमें फॉर्म भर सकते हैं Jharkhand कांस्टेबल एक्साइज में। अब बात करते हैं सर एलिजिबिलिटी की, तो देखिए एलिजिबिलिटी आपको टेंथ पास होना होगा, सिर्फ टेंथ हाई स्कूल पास होना होगा, passed in any recognised board in India, Bharat की किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से आप दसवीं पास होने चाहिए। टोटल पोस्ट आपको यहाँ पर पता चल गया कि पाँच सौ तिरासी है। एक्साइज कांस्टेबल का ये पद है, पोस्ट का नाम है। यहाँ पर अनरिजर्व है देखिए दो सौ सैंतीस, ई डब्ल्यू एस के लिए 59 और बी सी के लिए 32 और ई बी सी के लिए 50 और एस सी के लिए सत्तावन और एस टी के लिए एक सौ अड़तालीस, टोटल पाँच सौ तिरासी पद हैं यहाँ पर। इस फॉर्म को भरने के लिए आप सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर भी जा करके यहाँ से अप्लाई ऑनलाइन करके भर सकते हैं और यहाँ से इसका नोटिफिकेशन भी देख सकते हैं। साथ ही साथ इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आप जा सकते हैं। तो ये एक छोटा सा अपडेट था, हमें लगा कि आपको बता देना चाहिए, आपको नहीं पता था तो बताइएगा और इस फॉर्म को आप अगर एलिजिबल हैं तो ज़रूर भर दीजिएगा। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, चैनल पर हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।